Good morning, welcome back. आज हम लोग ICMR JRF 2022 के बारे में बात करने वाले हैं, उससे जुड़ी सारी बातें। अगर आप पहली बार ICMR JRF दे रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है, और अगर आप पहले दे भी चुके हैं तब भी आपको बहुत सारे अपडेट इसमें अभी देखने को मिलेगा। तो आज हम लोग मेनली सात सवालों के बारे में बात करेंगे, जो कि पहला सवाल है कि why ICMR, why do we need ICMR, क्यों आपको ICMR देना चाहिए। दूसरा है who can apply ICMR, कौन अप्लाई कर सकता है, इसके लिए एलिजिबल कौन है। तीसरा क्या है, क्या सभी एमएससी या एमए एलिजिबल हैं ICMR के लिए। चौथा सवाल है how many fellowships per year, कितने fellowship actually per year ICMR से मिलता है। पांचवा सवाल है what is the mode और पैटर्न ऑफ टेस्ट, क्या ऑफलाइन है ऑनलाइन है, और how do we I prepare for it, और कैसे आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। ये पार्ट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और डेफिनेटली सिलेबस के बारे में आप इसमें जानेंगे कि डिफाइंड सिलेबस तो यूजीसी के नॉर्म के आधार पर है ICMR का, लेकिन मैंने कुछ बेहतरीन सिलेबस आपके लिए ढूंढा है कि कैसे आप इसको शॉर्ट टर्म में आने वाले अगले 40 दिनों में आप कैसे अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए। मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Codon Biology. तो सबसे पहला सवाल हम लोग देख रहे हैं वाई ICMR, क्यों ICMR. इसका फुल फॉर्म होता है Indian Council of Medical Research, Hindi में कहें तो भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद। तो पहला सवाल हम लोग ये डिस्कस करने वाले हैं कि why do we need ICMR। अगर आप पीएचडी करना चाहते हैं और अगर आपको उसमें फेलोशिप चाहिए तो आप ICMR की तरफ मूव कर सकते हैं, आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन है। ये नेट तो नहीं देता, लेकिन यहाँ से आपको जेआरएफ मिलेगी, जेआरएफ और एसआरएफ जो है वो यहाँ से मिल जाएगा। और पहले जो था सिर्फ इसमें पच्चीस हज़ार पर मंथ का था इसका इमॉलमेंट, लेकिन इस बार से 2022 से यह इकतीस हज़ार पर मंथ का हो गया है। और कंटिजेंसी ग्रांट जो होता है वो बीस हज़ार पर एनम है, ये पहले भी था और ये अभी भी है। अब इसका रजिस्ट्रेशन जो है वो ओपन हो गया है, 25 अगस्त तक इसका लास्ट डेट है और 23 सितंबर 2022 को इसका एग्ज़ाम होने वाला है। भारत के 22 शहरों में इसका सेंटर है जहां पे इसका एग्ज़ाम होने वाला है। अब दूसरा सवाल है who can apply for it, कौन अप्लाई कर सकता है। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री इंपॉर्टेंट है, एमएससी के लिए भी और एमए के लिए, या आपके पास कोई प्रोफेशनल कोर्स होना चाहिए। तो अभी भी एक सवाल यहाँ पे है कि क्या सभी एमए या एमएससी इसके लिए एलिजिबल हैं, इसको हम लोग अभी डिस्कस करेंगे आगे वीडियो में, आप बने रहिए। एज लिमिट में क्या है, 28 ईयर, जैसे कि और सब NET-JRF का एग्जाम में होता है, इसमें भी एज लिमिट क्या है आपका 28 ईयर का है। लेकिन S C S T, physical handicapped और ओबीसी के लिए जो छूट अलग एग्जाम में मिलता है 5 साल और 3 साल का, इसमें भी 5 साल का एस सी एस टी और पीएच के लिए और 3 साल का ओबीसी के लिए है। अब चौथा अब आते हैं तीसरे सवाल पे। तीसरा सवाल क्या था हमारा, क्या सभी एमएससी या एमए एलिजिबल हैं? तो नहीं, कुछ डिफाइंड कोर्सेज हैं जो एलिजिबल हैं इस ICMR JRF के लिए। जैसे अगर लाइफ साइंस की बात करें तो microbiology, physiology, molecular biology, genetics, human nutrition, human biology, biotechnology, biochemistry, biophysics, immunology, pharmacology, zoology, environmental science, botany, public health, veterinary science and bioinformatics, ये 16 ऐसे कोर्स हैं जो इसके लिए एलिजिबल है। वही अगर हम लोग सोशल साइंस की बात करें जो कि एमए एलिजिबल है, तो उसके लिए psychology, sociology, home science, statistics, anthropology, social work and health economics, ये ऐसे छः कोर्सेज हैं जो इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर आपका इन छः में से किसी के साथ एमए है तो आप ICMR के लिए एलिजिबल हैं, और अगर इन सोलह में से किसी के साथ भी आपका एमएससी है तो आप ICMR के लिए एलिजिबल हैं। सारे सब्जेक्ट इसमें एलिजिबल नहीं है। ये इनके वेबसाइट पे अच्छे से लिखा हुआ था पिछले साल तक कि आप क्या-क्या एलिजिबल नहीं है, लेकिन इस बार जो है उसमें लिखा हुआ ये है कि कौन-कौन एलिजिबल है इसके लाइफ साइंस के लिए। अब चौथा सवाल ये है कि कितने फेलोशिप हर साल दिए जाते हैं, तो इसमें डेढ़ सौ फेलोशिप हर साल दिए जाते हैं, जिसमें से 120 फेलोशिप जो होता है वो लाइफ साइंस के लिए होता है और 30 फेलोशिप, 30 फेलोशिप जो होता है वो सोशल साइंस के लिए होता है। अब इसका मोड और पैटर्न क्या है एग्जाम का? इसका मोड है ये ऑनलाइन सीबीटी मोड में होता है, जिसमें से आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। ये पहला सेक्शन होता है जो कॉमन होता है। इसके बाद लाइफ साइंस है और सोशल साइंस है। इसमें से कोई एक ही आप चूज़ कर सकते हैं, या तो सोशल साइंस या तो लाइफ साइंस, दोनों में से कोई एक ही आपको चूज़ करना है। इसका मोड क्या होता है? ये ऑनलाइन मोड में होता है। अब सेक्शन ए जो होता है इसमें 50 क्वेश्चंस होते हैं और सभी क्वेश्चंस एक मार्क्स का होता है, यानी कि सेक्शन ए आपका 50 मार्क्स का हुआ, 50 क्वेश्चन हुआ। सेक्शन बी में दोनों में से कोई एक लाइफ साइंस या सोशल साइंस चूज करना है, जिसमें से 100 क्वेश्चंस होते हैं और कैंडिडेट को यानी कि आपको सिर्फ 75 क्वेश्चन ही इसमें अटेम्प्ट करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। और सारे क्वेश्चंस एक मार्क्स के होते हैं, यानी कि सेक्शन ए आपका 50 मार्क्स का हुआ और सेक्शन बी 75 मार्क्स का हुआ। 100 में से सिर्फ 75 क्वेश्चन ही आपको अटेम्प्ट करने हैं। और जो ड्यूरेशन होता है एग्जाम का वो 2 घंटे का होता है। अब निगेटिव मार्किंग की अगर बात करें तो हर एक रॉन्ग आंसर पे अगर आप गलत आंसर देते हैं तो 0.25 का निगेटिव मार्किंग भी है, यानी कि one by four, one marks है आपका सही होने पे और वन बाई फोर यानी कि पॉइंट टू फाइव मार्क्स है आपका गलत क्वेश्चन बनाने पे।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम लोग चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है how do I prepare for it, आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। तो जो Codon बायोलॉजी की तरफ से आपको टिप्स है वो ये है कि सबसे पहले आप प्रैक्टिस करना शुरू करिए प्रीवियस ईयर के जो मास्टर लेवल के एग्जाम है, जैसे ICMR है खुद इसका, या ICR है, या CSIR है, या GATE है, इस तरह के जितने भी एग्ज़ाम हैं उसमें जो भी जनरल एप्टीट्यूड का क्वेश्चंस है या जो भी क्वेश्चंस हैं उसको आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, प्रैक्टिस करना शुरू करिए। दूसरा, जनरल एप्टीट्यूड के लिए क्या करें, ये सेम बातें हैं, जो भी मास्टर लेवल के एग्ज़ाम हैं उसमें जो भी जनरल एप्टीट्यूड आता है, जैसे GATE में जनरल एप्टीट्यूड है आपका, CSIR में है, तो इसमें जो भी एप्टीट्यूड है उसको आप प्रैक्टिस करना शुरू करिए, यहीं से क्वेश्चंस आपको मिलेगा। और इसके बाद लास्ट और थर्ड क्या है कि हमारे साथ बने रहिए, यहाँ पे आपको question doubt, question update, question practice, ये सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। और हर एक एग्जाम के लिए जो स्पेशल गाइडलाइन होता है CSIR के लिए, ICMR के लिए, वो यहाँ से आपको उपलब्ध हो जाएगा और आपको काफ़ी हद तक इसमें मदद मिलेगी प्रिपरेशन करने में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम लोग देखें, लास्ट सवाल है और सातवां सवाल है कि syllabus for ICMR। Syllabus की अगर बात करें ICMR के लिए तो वहाँ वेबसाइट पे ये लिखा हुआ है कि एज पर यूजीसी सिलेबस और रूल। तो यूजीसी सिलेबस करने का मतलब जो CSIR का सिलेबस है वही आपका एक्चुअली इसका भी सिलेबस है। लेकिन अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो CSIR का क्वेश्चन ICMR के क्वेश्चन से बहुत अलग आता है, क्योंकि CSIR में तो अलग-अलग क्वेश्चन के टाइप हैं, उसमें टू मार्क्स क्वेश्चन आता है, फोर मार्क्स क्वेश्चन आता है, लेकिन ICMR में सारे क्वेश्चन वन मार्क्स के आते हैं, इसीलिए थोड़ा सा क्वेश्चन में अंतर तो होता है। तो उसके लिए हमने अलग से एक डिज़ाइन किया है सिलेबस, क्वेश्चन बेस्ड सिलेबस जो है उसको आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा कि क्या सिलेबस है। तो अगर CSIR के जैसे सिलेबस है तो दो क्वेश्चन आपके मन में ज़रूर आ रहा होगा अभी कि how to prepare for section A, क्योंकि कुछ डिफाइन सिलेबस तो है नहीं, can I get a define syllabus for section B, क्या ICMR के लिए अगर अलग क्वेश्चन आता है तो क्या सिलेबस भी कुछ डिफाइन अलग मिल सकता है, या सेक्शन ए का सिलेबस डिफाइन अलग मिल सकता है क्या, क्योंकि क्वेश्चन अलग है तो सिलेबस भी थोड़ा सा वेरी करना ही चाहिए कि क्या इसमें आता है और क्या इसमें आता है। तो Codon बायोलॉजी ने आपके लिए Codon बायोलॉजी मॉडल निकाला है सिलेबस के लिए। सेक्शन ए का पहले हम लोग बात कर लें तो सेक्शन ए में सबसे पहला हम लोग जो बात करेंगे वो है जनरल बायोलॉजी का। जनरल बायोलॉजी, जनरल बायोलॉजी में क्या, disease, their causing agent and scientist involve. तो जो डिजीज़ है उसका कॉजिंग एजेंट क्या है या उसमें कौन से साइंटिस्ट ने उसका आविष्कार किया है, ये सब चीज़ों से क्वेश्चन आता है। दूसरा क्या है, world general knowledge about the disease, कौन सा डिजीज़ अभी इंडेमिक है या पेंडेमिक हो रहा है, पूरे वर्ल्ड के हिसाब से आपको देखना है जनरल नॉलेज के हिसाब से कि इसके बारे में क्या अपडेट है। जनरल नॉलेज में करंट अफेयर से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रहता है इसमें।
इसके बाद सेम चीज़ें जो जीके और करंट अफेयर है वो डिजीज़ के बारे में कि इंडिया में कौन सा डिजीज़ अभी है, कहाँ कौन से राज्य में कौन सा डिजीज़ क्या प्रॉब्लम हो रहा है, ये सब आपको डिस्कस करना है। इसके बाद Nobel prize winner in the field of medical and disease, तो मेडिकल में और डिजीज़ के फील्ड में नोबेल प्राइज किनको किनको मिला है, ये सब चीज़ें आपको पढ़ लेनी है। इसके बाद genetics disorder, inheritance and mutation, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसके लिए। इसके बाद general biology, GK and GS, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको आप डिफाइन नहीं करते जो सिलेबस के तौर पर, जो बायोलॉजी का जीके जीएस है वो सब थोड़ा आपको देख लेना है। इसके बाद दूसरा हमने इसको डिवाइड किया है scientific phenomena in everyday life. Total हमने पांच भागों में इसको सेक्शन ए को डिवाइड किया है। साइंटिफिक फिनोमेना में क्या, जैसे कि जो भी चीज़ें डेली लाइफ में होता है, मैंने यहाँ पे दस लिस्ट किया है, जैसे कि अर्थक्वेक हो गया, सुनामी हो गया, स्नो हो गया, इस दस में से वोल्केनो हो गया, विंड्स हो गया, ये दस कम से कम आप पढ़ लें। इससे ज़्यादा होता है आप उसको भी सबको देख सकते हैं, लेकिन मिनिमम ये दस आप ज़रूर देख लें। और जो भी फिनोमेना आपको लगता है जो आपके नज़र में है, आप उन सारी चीज़ों को पढ़ सकते हैं। इसके बाद थर्ड में आता है आपका कॉमन स्टेटिस्टिक्स एंड मैथमेटिक्स। इसमें क्या है, खासकर mean, median, mode, standard deviation, इससे निश्चित तौर पर हर बार क्वेश्चन आता है और कम से कम छः से आठ क्वेश्चंस होते हैं इसमें। पिछले बार जो मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस कराया था स्लाइड से सीधे छः क्वेश्चंस ऐसे थे जो कि बाय स्टेट से आ गए थे, तो यहाँ आपको ये ज़रूर पढ़ लेना है। इसके बाद क्या है, कैसे डाटा को डिस्प्ले करते हैं, describing and displaying the data, linear regression and correlation, experiment and sampling, probability, hypothesis test and confidence interval. ये वो चीज़ें हैं जो कॉमन स्टेटिस्टिक्स हैं और मैथमेटिक्स हैं, और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इससे क्वेश्चन हर बार रहता है और अच्छे क्वेश्चंस रहते हैं इससे। इसके बाद चौथा हमने जो डिवाइड किया है वो है जनरल मैथमेटिक्स एंड एप्टीट्यूड का। वो वो चीज़ें हैं जो आपका CSIR या अदर एग्जाम में जो जनरल एप्टीट्यूड हम लोग समझते हैं वैसा क्वेश्चन, जैसे percentage, average, profit loss, work and time, time distance, mixture and alligation, ये सारी चीज़ें जो है आपका जनरल एप्टीट्यूड के माध्यम से आएगा। इसमें हमने तेरह टॉपिक जो है वो लिस्ट किया है, इन तेरह टॉपिक को आपको ज़रूर कर लेना चाहिए। ये सब ratio, proportion, number system, simplification, sequence and series, ये सब चीज़ें आपको ज़रूर कर लेना चाहिए। इसके बाद जो पांचवा है वो ये है जनरल साइंस। जनरल साइंस में फिजिक्स और केमिस्ट्री, जो जनरल फिजिक्स है, जो जनरल केमिस्ट्री है, वो सब चीज़ें आपको देखना है। जैसे मेजरमेंट, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट जो होता है, साइंस इंस्ट्रूमेंट जो यूज़ करते हैं साइंस में, जैसे विंड को नापने के लिए क्या होता है, साउंड को कैसे नापते हैं, इन सब चीज़ों का मेजरमेंट जैसे करते हैं, ये सब चीज़ें आपको देख लेना है। इसके बाद लाइट साउंड है, न्यूक्लियर साइंस है, सिंथेटिक मटेरियल है, मेटलर्जी है। इस सब टॉपिक को मैंने क्यों लिस्ट किया है, क्योंकि ये मैंने क्वेश्चन से उसको एब्स्ट्रैक्ट किया है। जो क्वेश्चंस पिछले चार पाँच सालों में है उस क्वेश्चन से जो इम्पोर्टेंट टॉपिक मुझे लगा है बेहतर, जो जिससे क्वेश्चन हर साल आता है, उस टॉपिक को मैंने वहाँ से निकाला है और उसी को मैंने लिस्ट किया है। जनरल साइंस का आने का मतलब ये तो बहुत बड़ा सिलेबस है जनरल साइंस का, बहुत सारी चीज़ें हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री, जो जनरल फिजिक्स जनरल केमिस्ट्री है, लेकिन उसमें से भी जहाँ से क्वेश्चंस आ रहे हैं उस टॉपिक को मैंने वहाँ से निकाल कर आपके सामने यहाँ पे रखा हुआ है। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्या है, मोल कॉन्सेप्ट और बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर, इससे क्वेश्चंस रहते हैं, इसको आप ज़रूर पढ़ लें। और ये ना सिर्फ आपका इसमें जनरल एप्टीट्यूड में बल्कि आपका कैलकुलेशन में मदद करेगा, मेन सेक्शन बी में भी आपको इसमें मदद करेगा। तो मोल कॉन्सेप्ट को बिल्कुल भी ना छोड़ें, इसको आप ज़रूर करें। इसके बाद एक और है सिक्स, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? ईटीसी अदर्स, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे होते हैं वहाँ एग्ज़ाम हॉल में जो आप सोच नहीं सकते, मतलब वो अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स को मिला के कुछ क्वेश्चन तैयार किए जाते हैं। इसके लिए हमें प्रिपेयर करना भी नहीं है। एक दो क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसके बारे में आपको सोचना नहीं है, वो कर ही नहीं सकते और उसको करने के बारे में ज़्यादा ध्यान भी नहीं देना है, वो अलग क्वेश्चंस होते हैं, इसीलिए हमने उसको अदर कैटेगरी में रखा हुआ है। जनरली जहाँ से हम लोग जो प्रिपेयर कर सकते हैं, जो हमारे नज़र में है, वो मैंने सिलेबस इस पांचों में डिफाइन कर दिया है, पांच भागों में बांट के, और ये अलग से है। इससे जो भी क्वेश्चन आएगा वो आप वहीं पे डायरेक्ट अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड लगाएंगे, और अगर यस तो यस, नो तो नो, वो वहीं पे डिफाइन कर लेंगे हम लोग। अब आइए सेक्शन बी के बारे में। सेक्शन बी से पहले आ, कुछ सैंपल क्वेश्चन हम रखें कि जनरल एप्टीट्यूड में जो नेचुरल फिनोमेना है उससे किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन है name the resin which produce spark. दूसरा क्वेश्चन है द लाइक चार्जेस. पहले क्वेश्चन को हम लोग ज़रा देख लें। इसमें ऑप्शंस क्या है, गम है, अंबर है, बोथ और नन ऑफ this. तो इसका आंसर क्या होगा, आप भी मन में सोचिए। इसमें होगा बोथ, गम और अंबर दोनों ही ऐसे रेजिन्स हैं जो स्पार्क प्रोड्यूस करते हैं। The like charges, like charges क्या करता है, रिपेल करता है, अट्रैक्ट करता है, या कोई इंटरेक्शन नहीं होता। तो ये सब हम लोग बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चंस हैं, हम सब जानते हैं कि जो लाइक चार्जेस होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है, तीसरा क्वेश्चन है the shaking of earth is called. Shaking of earth क्या कहलाता है, अर्थक्वेक कहलाता है। Lightning occurs due to, lightning किसके कारण होता है, इलेक्ट्रिक चार्ज के कारण होता है। तो ये नेचुरल फिनोमेना है, एवरीडे लाइफ में जो भी साइंटिफिक फिनोमेना हो रहे हैं, इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। और दो क्वेश्चंस हैं, जैसे कि interaction of charges is called, जो चार्ज का इंटरेक्शन होता है वो क्या कहलाता है। और दूसरा है sparker can be seen on electric pole which wires become. हम लोग देखते हैं कि जो टाइटली, मान लीजिए कोई नॉर्मल वायर है, जैसे हम कोई भी वायर ले लें, यहाँ एक चार्जर है, मैं एक चार्जर को ले रहा हूँ तो ये जो वायर है तो इसमें स्पार्क नहीं करेगा, लेकिन अगर हम इसको कट करें और उसको फिर से वो वहाँ सटाने की कोशिश करें तो स्पार्क करता है, यानी कि जो वायर लूज हो जाता है उसमें स्पार्क होता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, जो वायर लूज होता है उसमें स्पार्क होता है। और इंटरेक्शन ऑफ चार्ज क्या कहलाता है आपका, ये लाइटनिंग कहलाता है। एक दो और क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the charge acquire by glass rod when it's rubbed with silk. ये हम सब जानते हैं कि अगर ग्लास रॉड को सिल्क के साथ रब करते हैं तो उसमें एक चार्ज आ जाता है। तो आपका क्वेश्चन से कि कौन सा पॉजिटिव होता है और कौन सा निगेटिव होता है। तो रॉड में जो है वो पॉजिटिव चार्ज होता है और सिल्क में निगेटिव चार्ज होता है। तो यहाँ क्या आंसर हो जाएगा, यहाँ पूछ रहा है कि ग्लास रॉड में कौन सा होगा, तो कौन सा होगा, इसमें आपका पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। अब एक सेक्शन बी का सिलेबस की बात करें हम लोग कि सेक्शन बी का एक्चुअली क्या सिलेबस है। अभी तो हम लोगों ने पढ़ा कि पूरा सिलेबस कैसा है, एज ए यूजीसी नॉर्म्स पूरा CSIR के जैसा है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें, जो मैं सजेस्ट करूंगा आपका, इसका सिलेबस जो हम लोग चेक किए थे कि कौन कौन से एमएससी एलिजिबल हैं इसके लिए, कौन कौन सा कोर्स एलिजिबल है, तो उसमें था माइक्रोबायोलॉजी, फिजियोलॉजी, ये 16 ऐसे एमएससी के कोर्सेज हैं जो एलिजिबल हैं इस ICMR JRF के लिए। मतलब ये जो ICMR JRF है वो ऐसे 16 कोर्सेज के लिए बनाया गया है कि ये जो 16 कोर्सेज हैं एक्चुअली यही आपका सिलेबस है। इसी को आप अलग-अलग भागों में देखें कि इसमें क्या-क्या है, माइक्रोबायोलॉजी, फिजियोलॉजी, यही 16 टॉपिक ऐसा है जो आपका सिलेबस है। और क्वेश्चन अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे तो आपको एक्चुअली ये अंदाज़ा हो जाएगा कि इस टॉपिक में आपको क्या कवर करना, जैसे ह्यूमन न्यूट्रिशन है तो इसमें आपको क्या कवर करना चाहिए, खासकर इसमें आपको क्या कवर करना होगा, जो डिफिशियंसी डिजीज़ है। आपको ज़्यादातर ये देखना है कि ICMR जो है वो मेडिकल काउंसिल के लिए है, तो ICMR में डिजीज से रिलेटेड क्वेश्चंस को ज़्यादातर आपको सॉल्व करना है, इसको कोरिलेट करना है डिजीज से। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आपके सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो यही चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। ये जो आपका इतना कोर्सेज है यही एक्चुअली आपका सेक्शन बी का सिलेबस है। और यहाँ Codon Biology में कुछ कुछ हम इंपॉर्टेंट टॉपिक और कुछ क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस कराएंगे, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको कौन-कौन सा टॉपिक एक्चुअली कवर कर लेना चाहिए एग्जाम में जाने से पहले। लास्ट ईयर Codon Biology ने सारथी टू ICMR 2021 बैच लॉन्च किया था, जिसमें से हमने सेक्शन ए और सेक्शन बी का प्रैक्टिस कराया था, क्वेश्चन प्रैक्टिस कराया था। इस बार आई सारथी टू ICMR 2022 launch next week से चालू हो जाएगा, तो आप यहाँ पे जुड़े रहिए हमसे, यहाँ से आपको बहुत हेल्प होगी। ICMR या NET-JRF की जो भी चीज़ें हैं, जो भी ऐसे एग्जाम्स हैं जो NET-JRF से रिलेटेड है, उसमें Codon Biology आपके साथ है। NET-JRF से रिलेटेड जो भी एग्ज़ाम है, CSIR हो गया, ICMR हो गया, GATE हो गया, ICAR हो गया, उन सभी में Codon Biology आपके साथ है। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।
और हमें अगर आप फॉलो करना चाहते हैं तो यूट्यूब है, फेसबुक पे Codon Biology का पेज है, इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम है, और अगर व्हाट्सएप पे कोई आपको मदद चाहिए तो आप हमसे व्हाट्सएप पे भी कनेक्ट हो सकते हैं पर्सनल चैट के लिए। और अगर वेबसाइट विजिट करना है तो W W dot inventive educare dot in slash Codon Biology वहाँ विजिट कर सकते हैं और आपको वहाँ पे कुछ मटेरियल, कुछ बुक्स आपको मिल जाएंगे जो आपको ICMR में या अदर जो NET-JRF का एग्ज़ाम है उसमें आपको हेल्प करेगा। Thank you so much for watching the video. इसी तरह हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि अपडेट आप तक तुरंत पहुंच जाए। Thank you so much.